जय हिंद और जोहार। आज हम लोग जानेंगे कि हेमंत सोरेन ED के पूछताछ से क्यों भाग रहे हैं। क्या हेमंत सोरेन को भी जाना होगा जेल? ED के अधिकारियों को मारने की रची गई साजिश। ये एकदम लेटेस्ट न्यूज है कि ED के रांची में रह रहे अधिकारियों को मारने की रची गई थी साजिश और ये सुपारी हमारे राज्य के गैंगस्टर अमन साहू को दिया गया था और ये भी बताया गया था कि आपको इन अधिकारियों के आसपास ही गैंगस्टरों को रूम लेना है, उनके बीवी और बच्चे पे नजर रख बनाए रखना है कि उनके बीवी और बच्चे कब निकलते हैं और उन लोगों को शूट कर देना है। आपके मन में लगातार या पूरे झारखंडियों के मन में ये लगातार प्रश्न आ रहा है कि क्या हेमंत सोरेन को भी जाना होगा जेल। जिस प्रकार से हमारे राज्य के कुछ भ्रष्ट अधिकारियों ने जेल के सलाखों के पीछे हैं, जैसे पूजा सिंघल, इनके पास ढेर पैसा आ गया, बाबू छवि रंजन हो गए, पंकज मिश्रा जो जेएमएम के विधायक भी रहे हैं और साहेबगंज के ये अवैध खनन में पकड़े गए थे, जिन्हें दो साल से जेल के सलाखों के पीछे रखा गया है। ये ED होता क्या है? ED का पूरा फॉर्म फुल फॉर्म होता है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट। इसका गठन एक मई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को हुआ। ED का मतलब आप सीधा सीधा ये समझिए कि ये छापा मारने की काम करती है। अगर आपके पास आपके आय से आपके आय से अधिक संपत्ति आपके पास हो जाती है तो ED को संदेह हो जाती है कि इतना संपत्ति कहाँ से लाया। तो ऐसे में आपको ED बुलाती है, आपके साथ बैठक करती है, पूरी पूछताछ करती है कि ये सारे संपत्ति कहाँ से आए। अगर आप पूरी तरह से सबूत ना देते हैं तो जो भी संपत्ति है उसके कागजात को ले लिया जाता है, साथ ही साथ आपको जेल में भी डाल दिया जाता है। और ये टैक्स क्या होता है, अगर आप टैक्स ना देते हैं मतलब आपके पास काला मनी है, आपकी ही द्वारा कमाई गई पैसे होते हैं। लेकिन हमारे देश में ये रूल है कि अगर आप पाँच लाख रुपए से ज्यादा कमाते हैं तो आपको टैक्स भरना होगा, और अगर आप टैक्स नहीं भरते हैं तो वो टैक्स के रूप में जो आपके पास पैसे हैं वो काला धन के रूप में देखे जाएंगे। ये टैक्स ना भरते, बहुत लोग ऐसे हमारे बड़े-बड़े लोग हैं जो टैक्स ना भरते हैं और टैक्स ना भरते हमारे देश से बाहर पैसा को भेज देते हैं, जिसे हमने मनी लॉन्ड्रिंग के नाम से जानते हैं। इस चीज पे हम लोग कभी बाद में बात कर लेंगे। सीधा सीधा आप ये समझिए कि ED अगर कोई टैक्स ना देता है तो उस पर छापा मारने की काम करती है, या आपके पास आय के कम स्रोत हैं लेकिन उससे ज्यादा आपके पास संपत्ति है तो ऐसे स्थिति में इनकम टैक्स को डाउट हो जाता है और इनकम टैक्स के अधिकारी ही ED को ये बताते हैं कि अदमिया के पास जाइए, इतना संपत्ति कहाँ से आ गया, इन पर छापा मारिए, इनकी पूरी तरह से पूछताछ कीजिए कि इतना संपत्ति लाया कहाँ से। अगर कोई पुख्ता सबूत नहीं मिलता है तो ऐसी स्थिति में जेल में डाल दिया जाता है या तो उनके संपत्ति के पूरे कागजात को जब्त कर लिया जाता है। ये जो एजेंसी है ये कोई संवैधानिक पद नहीं है, ED कोई संवैधानिक पद नहीं है, लेकिन ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार चलती है और ये वित्त मंत्री के अधीन होती है। इसका गठन एक मई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में किया गया।
अब हम लोग देखते हैं कि क्या हेमंत सोरेन को भी जाना होगा जेल, क्या हेमंत सोरेन ED के पूछताछ से क्यों भाग रहे हैं। बाबू, जिस प्रकार से इन अधिकारियों को बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार रांची के जेल के सलाखों के पीछे रखा गया है, हो सके राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी को भी इसी जेल के सलाखों के पीछे रखा जाए। और देखिए, अगर ये पूरी तरह से अपना सबूत नहीं दे देते हैं कि मेरे पास इतनी जो संपत्ति आई है वो संपत्ति कहाँ से आई है, कोयले का कोयला का अवैध खनन का आरोप इन पे लगा हुआ है, मनरेगा से लोगों के काम कराने के संबंध में भी इनके ऊपर आरोप लगा हुआ है कि उतने लोगों को रोजगार नहीं दिए हैं, मनरेगा के अधीन इन्होंने इतना रोजगार नहीं दिया है, उन लोगों के साथ भी स्कैम किया गया है, सड़क नवनिर्माण में घोटाला किए हैं, ऐसा इन पे आरोप लगाया गया है। जब ED ने इन्हें बुलाई, एक बार दस घंटे की पूछताछ इन्हीं चीजों पे हुई, तो वो दस घंटे के पूछताछ में वो गए हुए थे अपनी सफाई देने के लिए, लेकिन फिर ED इनको बुलाने की काम कर रही है और पांच बार इन्हें बुलाने की काम की है। तो पहले बार में ये कोई जवाब नहीं देते हैं ED के लेटर को, और दूसरे बार में कहते हैं कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की साजिश है, ये राजनीतिक मुद्दा बन चुका है, सर सेंट्रल गवर्नमेंट हमें सिर्फ परेशान करने के लिए ही ये नोटिस बार बार भेज रही है ED खिलाफ। और फिर जब तीसरा बार नोटिस भेजा गया तो हेमंत सोरेन सीधा सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट कहता है कि पहले आप हाई कोर्ट जाइए, उसके बाद आप सुप्रीम कोर्ट जाइए, डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट मत आइए। जब तीसरा बार इन्हें लेटर भेजा गया तो ये कहते हैं कि ED के खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। फिर सुप्रीम कोर्ट ये चौथा बार जब नोटिस आया तो चौथा बार में ये सुप्रीम कोर्ट भी गए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट इस मैटर को लेने से मना कर दिया और कहे कि पहले आप अपने राज्य के हाई कोर्ट में जाइए, वहां अगर आपकी समस्या का समाधान नहीं होता है तब आप सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। पांचवा बार भी नोटिस इन्हें भेज दिया गया है। नोटिस इस संबंध में भेजा जा रहा है जमीन के मामले में, जमीन की कागजात के मामले में इनके पास ढेर जमीन हो गया है, ऐसा ED को जानकारी मिली है, तब ED इस पे छापा मार रही है। इन्हें बता, बताया जा रहा है कि हेमंत कुमार सोरेन के नाम से भी जमीन लिया गया है, जबकि हेमंत सोरेन का ही वो जमीन है, लेकिन सिर्फ नाम बदल दिया गया है, हेमंत कुमार सोरेन नाम दे दिया गया है। अपने पिताजी का नाम भी चेंज किए हैं, शिबू सोरेन के जगह शिव सोरेन कर दिया गया है। अपने भाई के नाम पे भी बहुत ऐसे जमीन जो हैं वो लिए गए हैं और ये भी बताया जा रहा है कि ये जो जमीन है वो आदिवासियों की जमीन है, औनों पौनों भाव में ये जमीन ले ली गई है, थोड़ी बहुत रुपये दे करके ये जमीन ले ली गई है जो गैर कानूनी है। इनके बसंत इनके भाई हैं बसंत सोरेन, लेकिन उनका भी नाम चेंज कर दिया गया है, बसंत कुमार सोरेन बता दिया गया है और उनके नाम पे भी ढेर सारी संपत्ति है। इसी की सफाई देने के लिए।
या तो इन्हीं के पूछताछ के संदर्भ में हेमंत सोरेन को ED बुला रही थी, लेकिन ये ED के समक्ष नहीं जा रहे हैं और ये भाग रहे हैं, कभी-कभी खामोश रह जा रहे हैं, कभी राजनीतिक मुद्दा बता रहे हैं कि ये ED जो है वो केंद्र सरकार के अधीन काम करती है, तो केंद्र सरकार ही हमें परेशान करने के लिए ऐसा कर रही है। ED खिलाफ अगर ED के तीसरा बार जब नोटिस ED भेजा तो ये बता दिए कि ED के खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। फिर अगर ये सुप्रीम कोर्ट चौथा नोटिस में गए तो सुप्रीम कोर्ट बता दिया कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट का ये मामला नहीं है, पहले आप हाई कोर्ट जाइए, हाई कोर्ट के डिसीजन के बाद आप सुप्रीम कोर्ट आइएगा। जमीन के कागजात कुछ मिले हुए हैं, निजी सचिव के यहाँ इनके जमीन के कागजात मिले हुए हैं, इनके पास जमीन के कागजात मिले हुए हैं जो इनके अपने नाम से नहीं, लेकिन सिर्फ नाम थोड़ा बहुत चेंज कर दिया गया है, जो कि इनके आय से कई गुना की संपत्ति वो है। अगर हम बताएं शुरू में कि अगर आपकी आपकी आय से कई गुना की संपत्ति अगर आपके पास आती है तो ED आप उस पर छापा मारेगी। अगर आप इनकम टैक्स नहीं देते हैं तो ED इस पे छापा मारेगी। अगर आपके पास संपत्ति है तो कोई गुनाह नहीं है, खाली उसका आप सबूत दे दीजिएगा कि अगर मेरे पास संपत्ति आई इतना तो कहाँ से ये संपत्ति आई है। नाम बदलकर जमीन लिया गया है, अपने पिता का नाम भी शिबू सोरेन के जगह शिव सोरेन कर दिया गया है और आदिवासियों की जमीन को औने पौने भाव में लिया गया है। इन पे यही आरोप लगा हुआ है, इन पे यही आरोप लगा हुआ है और ये सुप्रीम कोर्ट से हाई कोर्ट भी चले गए थे। अभी आगे देखते हैं कि बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में इन सारे अधिकारियों को उन जेल के सलाखों के पीछे रखा गया है और ये जेएमएम के एक विधायक हैं पंकज मिश्रा, जिन्हें दो साल से इन जेल के सलाखों के पीछे रखा गया है, क्योंकि इन पे भी साहेबगंज में अवैध खनन के लिए ED इन्हें पे छापा मारी थी और ये अपने आप को सही साबित नहीं कर पाए थे। और अगर इसी प्रकार से हेमंत सोरेन अपने आप को सही साबित नहीं कर पाते हैं तो चाहे क्यों कोई ना कोई भी हो, चाहे हमारे देश के प्रधानमंत्री हो, राष्ट्रपति हो, अगर वो अपने अपने धन की संपत्ति का सही जानकारी, सही ब्यौरा नहीं दे पाते हैं तो उन्हें भी जेल के सलाखों के पीछे जाना ही होता है, जैसे ही ये पंकज मिश्रा को जाना पड़ा था। अब एक न्यूज यहाँ बड़ी आ रही है कि रांची के में कुछ ऐसे ED के अधिकारी हैं जिन्हें मारने की साजिश रची गई थी। किनके द्वारा रची गई? जेल के कुछ ऐसे वीआईपी कैदी थे जिनके द्वारा ED के अधिकारियों को मारने की साजिश रची गई थी और ये सुपारी अमन साहू को दिया गया था। वो अमन साहू हमारे झारखंड का एक नंबर का गैंगस्टर है, इन्हें दिया गया था और यही बताया गया था कि ED के अधिकारियों के कहीं भी बच्चे और बीबी मिले उन्हें शूट कर दिया जाए। साथ ही साथ इन गैंगस्टर, हालांकि ये अभी जेल में है, दुमका के जेल में, इनके जो टीम थे उन्हें सुपारी भेजा गया था। हालांकि जेल में है तो का जेल से कांड नहीं हो रहा आजकल, कांड तो हो ही रहा है। ये भी बताया गया था कि जो भी शूटर होंगे वो इन इन अधिकारियों के आसपास ही इन लोगों का रूम रख दे दिलवाया जाए ताकि ऐसी घटना का अंजाम देने में आसानी हो।
ये भी बताया जा रहा है कि ये सारी जानकारी, ये सारी जो चीजें हैं चल रही थी, काफी दिनों से चल रही थी। लेकर के एक कैदी ने इन ED अधिकारियों को लेटर भी लिखा था कि आप लोग को मारने की साजिश चल रही है, लेकिन ये लेटर अधिकारियों तक अभी तक पहुंच नहीं पाई थी। अधिकारियों ने जब छापा मारा तो वो लेटर इन्हें मिला कि यहीं के एक कैदी थे जिन्होंने हम लोगों को लेटर लिखा था कि आप लोगों की मारने की साजिश चलाई जा रही है, लेकिन वो लेटर अब तक हम लोगों के पास नहीं पहुंचा था। ये भी है बाबू कि जो वीआईपी कैदी हैं, वीआईपी कैदी हैं, उनके फुटेज जो हैं वो सीसीटीवी कैमरा से हटा दिया गया था। जो भी उनके फुटेज थे वो हटा दिया गया था ताकि उन पे कोई शंका ना हो। वहां जेल के अधीक्षक जो, जो थे वो अमित अख्तर थे और जेलर जो थे वो नसीम खान थे, लेकिन ये चीजें करने में वो असफल रहते हैं। ED के अधिकारियों को किसी तरह से घात पहुंचाने में असफल रहते हैं और इस चीज को देख करके सीआरपीएफ के जवानों को और लगा दिया गया है इन लोगों की सुरक्षा में। इनकी सुरक्षा व्यवस्था जो है ED की अधिकारियों की सुरक्षा व्यवस्था को और भी बढ़ा दिया गया है सीआरपीएफ को लगा करके, और गृह मंत्रालय को भी ये सूचित कर दिया गया है इन ED के अधिकारियों के द्वारा कि अगर मेरी जान माल की अगर कोई हानि होती है तो इन्हीं लोग जिम्मेवार होंगे। तो यही थी बाबू आज की आपकी कंप्लीट जानकारी। मुझे उम्मीद है कि ये जो CASE STUDY थी आपको पूरी तरह से समझ आई होगी। आप हेमंत सोरेन कब जा सकते हैं जेल, अगर वे अपने पूरी संपत्ति का सही ब्यौरा नहीं दे पाते हैं, अगर भागते फिरते हैं तो भागेंगे तो कितना दिन भागेंगे। वो अभी बस टाल रहे हैं कि अगर हाई कोर्ट में अगर हम ये मैटर दे देते हैं तो कुछ हाई कोर्ट भी कुछ दिनों को टालेगी, फिर हाई कोर्ट के बाद हम सुप्रीम कोर्ट तोड़ेंगे, सुप्रीम कोर्ट भी कुछ दिन टालेगी, तब तक मेरे सरकार की कार्यकाल खत्म हो जाएगी। उसके बाद अगर वो सही साबित नहीं कर पाते हैं तो इनकी सारी संपत्ति जब्त तो कर ही ली जाएगी जो अवैध तरीके से हासिल किया गया है, साथ ही साथ इन्हें जेल में भी डाल दिया जाएगा। तो यही थी बाबू आज की पूरी जानकारी। मुझे पूरी उम्मीद है कि एक CASE STUDY आपको पूरी तरह से समझ आई होगी। तब मिलते हैं कोई दूसरे वीडियो में, तब तक रखिएगा अपना ध्यान और ऐसे ही जानकारी के लिए, उचित और ऑथेंटिक जानकारी के लिए आप इस चैनल के साथ जुड़े रहें। तब तक लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद, जय हिंद।